हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Shivani art classes में। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बेहतर होंगे और आप सभी अपनी प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज का वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि जैसा कि न्यूज़ में आपने सुन ही लिया होगा कि आपकी परीक्षाएँ हो सकता है पंद्रह अगस्त से पहले करा दी जाएँ, तो अब आप अपनी तैयारी में एकजुट होकर लग जाइए और पूरी तरह से पूरी तरह से प्रिपरेशन में लग जाइए और अपनी तैयारी को कंप्लीट कीजिए। साथ ही आप नोट्स बनाइए शुरू से, जैसा कि मैंने अपने चैनल पे अपने वीडियो में शुरू से आप सभी को बताया है कि आप नोट्स ज़रूर बनाएं, वो आपको रिवीजन में बहुत हेल्प करते हैं। और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स आप अलग बना सकते हैं। चैप्टर में जो भी चीज़ें आपको लगती हैं कि इस इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसको आप अलग से नोट डाउन कर सकते हैं। ये सभी आपको रिवाइज़ करने में बहुत हेल्प करेंगे। और अगर आपको अपना सिलेक्शन चाहिए तो आपको बिल्कुल अपने से सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है। किसी भी चैनल, किसी भी माध्यम से हम पढ़ रहे हो, लेकिन अगर हम सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो नहीं कुछ भी अच्छा नहीं हो पाता और हमारी तैयारी अधूरी रह जाती है। इसलिए सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और इसी क्रम में आज हमारा ये वीडियो जो है राजस्थानी चित्रकला के महत्वपूर्ण प्रश्न है इसमें, जो आपको बहुत हेल्प करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे सभी मित्रों को इसका लाभ मिल सके। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, जसरोटा के राजा बलवंत सिंह के छवि चित्र किसने बनाए? निहाल चंद ने, मोलाराम, मनकू, नैनसुख। यहाँ पर आपको आंसर करना है और साथ ही हम आंसर बताते चलेंगे आपको कि जसरोटा के राजा बलवंत सिंह के छवि चित्र किसने बनाए। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी है, नैन सुख। अब नैन सुख के विषय में हम आपको बताते हैं कि पहाड़ी शैली के ये चित्रकार हैं। नैन सुख जो हैं ये पहाड़ी शैली के चित्रकार हैं और जसरोटा के राजा बलवंत सिंह के छवि चित्र का निर्माण इन्होंने ही किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोपिनी की चित्रकारी का माध्यम क्या है? गोपिनी की चित्रकारी का माध्यम क्या है? कपड़े पर टेम्परा, कैनवास पर एक्रेलिक, कैनवास पर तैल रंग या फिर कागज पर पानी के रंग। यहाँ पर आंसर कीजिएगा। आप भी अपने आंसर टिक करते चलिए, साथ ही हम आपके आंसर्स को जो भी आंसर है सही आंसर बताते चलेंगे। ये आपके प्रैक्टिस सेट के तौर पर है, तो जिससे आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकें। गोपिनी की चित्रकारी का माध्यम क्या है? यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। गोपिनी का चित्रकारी का जो माध्यम है ये कपड़े पर टेम्परा है।
जैसा कि मुगल राजपूत युद्ध जो चित्र है, ठीक है, पूरी चित्र श्रृंखला है मुगल राजपूत युद्ध, इसके चित्रकार कौन है? द्वारिका प्रसाद शर्मा। साथ में कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बना जाते हैं। तो मुगल राजपूत युद्ध के चित्रकार हैं द्वारिका प्रसाद शर्मा। साथ ही हम आपको बता दें कि डिजॉल्विंग लाइफ, डिजॉल्विंग लाइफ जो ये चित्र है, इसके चित्रकार हैं परमानंद चोयल, ठीक है। और ये सभी राजस्थानी चित्रकला के क्वेश्चन हैं। तो गोपिनी की चित्रकारी का माध्यम यहाँ पर क्या है? कपड़े पर tempera. Right answer option A. Next question देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री है, राजा अनिरुद्ध सिंह हीरा चित्रकारी इनमें से किस लघु चित्र स्कूल से संबंधित है? जोधपुर, कोटा, मेवाड़, बूंदी। अब यहाँ पर पूछा गया है कि राजा अनिरुद्ध सिंह हीरा जो हैं, ये चित्रकारी किस लघु चित्र स्कूल से ये संबंधित हैं? अनिरुद्ध सिंह हीरा की चित्रकारी किस लघु चित्र स्कूल से संबंधित है? क्वेश्चन को आप जरूर ध्यान से पढ़ेंगे तभी आंसर आप सही कर सकेंगे। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बूंदी। ठीक है, राजा अनिरुद्ध सिंह हीरा जो हैं ये राजस्थानी चित्रकारी के बूंदी लघु चित्र शैली से संबंधित हैं। अठारहवीं शताब्दी का टेम्परा माध्यम में बूंदी शैली का राजा अनिरुद्ध सिंह हाड़ा के चित्रकार उत्कल राम द्वारा चित्रित किया गया है। ठीक है, तो आगे बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, इनमें से कौन सा राजस्थानी लघु चित्र स्कूल शिकार, शिकार के दृश्य की चित्रकारी के लिए प्रख्यात है? जोधपुर लघुचित्र स्कूल, कोटा लघुचित्र स्कूल, मारवाड़ लघुचित्र स्कूल, जयपुर लघुचित्र स्कूल। राइट आंसर इसमें जो हो जाता है क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कोटा लघु चित्र स्कूल। यहाँ पर आपको शिकार के दृश्य की चित्रकारी मिलती है और ये शिकार के दृश्य की चित्रकारी, चित्रकारी के लिए विख्यात भी है। ठीक है, कोटा शैली की खोज कब हुई? उन्नीस सौ बावन में कर्नल टीजी गेयर एंडरसन ने की। कोटा शैली की खोज अगर पूछी जाए तो उन्नीस सौ बावन में हुई। किसने की? कर्नल टीजी गेयर एंडरसन ने की। हड़ौती शैली की जो दूसरी शैली है वो है कोटा शैली। और कोटा स्कूल की जो विशेषता है शिकार दृश्य है। कोटा शैली का चरमोत्कर्ष काल अगर पूछा जाए तो राजा उम्मेद सिंह के समय में ये चरमोत्कार, चरमोत्कर्ष काल था इसका। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? सवाई जयसिंह द्वितीय, सर एडविन लुटियन, राजा जगत सिंह, कर्बूसियर। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है ऑप्शन ए, सवाई जयसिंह द्वितीय। जंतर मंतर का निर्माण जो कराया सवाई जयसिंह द्वितीय ने कराया।
नई दिल्ली में स्थित है ये जंतर मंतर। तो नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर का निर्माण राजा सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा करवाया गया और जयपुर में स्थित हवा महल का निर्माण जो करवाया वो किसने करवाया? महाराणा प्रताप सिंह ने करवाया। यानी कि अगर पूछा जाए कि हवा महल का निर्माण जो जयपुर में स्थित है किसने करवाया? महाराणा प्रताप सिंह ने करवाया। ठीक है, और यहाँ पर जंतर मंतर है तो जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया? सवाई जय सिंह ने, सवाई जय सिंह द्वितीय ने। Next question, question number six, प्रसिद्ध राजस्थानी लघुचित्र कृष्ण झूले पर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध राजस्थानी लघुचित्र कृष्ण झूले पर को किसने चित्रित किया? नूरुद्दीन ने, उत्कल राम, साहिबदीन दाना। राइट आंसर यहाँ पर जो आपका हो जाता है क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है ऑप्शन ए, नूरुद्दीन ने। ठीक है, आप ये आंसर अपने सोचते चलिएगा, मैं थोड़ा फास्ट चलूँगी। प्रसिद्ध राजस्थानी लघुचित्र कृष्ण झूले पर को किसने चित्रित किया? नूरुद्दीन ने चित्रित किया। Right answer option A. Next question, question number seven है, राजस्थानी लघुचित्र शैली का उद्भव जन्म आरंभ किस काल समय अवधि में हुआ? सत्रहवीं सदी ईस्वी में, सोलहवीं सदी ईस्वी में, पंद्रहवीं सदी ईस्वी में, चौदहवीं सदी ईस्वी में। तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर कीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सोलहवीं सदी ईस्वी में। राजस्थानी लघुचित्र शैली का जो उद्भव और यानी कि जन्म आरंभ है उसकी अवधि क्या है? सोलहवीं सदी ईस्वी। Right answer option B. Next question है क्वेश्चन नंबर एट, किस लघु चित्र शैली में देदीप्यमान आभायुक्त रंगों का गहरी सुसंगति के विरोध में प्रयोग हुआ है और ये आकारों की निश्चित बाह्य रेखाओं के भीतर सपाट रूप से लगाए गए हैं? मुगल शैली, मध्य भारतीय शैली, दक्षिणी शैली या फिर राजस्थानी शैली। आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, राजस्थानी शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये सभी क्वेश्चन बिल्कुल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो एग्जाम में आ चुके हैं, kvs, nvs, ठीक है। तो ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, dsssb, TGTpgtart सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जिसको कि हम प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेट के रूप में देखेंगे और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का देखते हैं, राजस्थानी लघुचित्र शैल का सुस्पष्ट या सादृश्यमूलक रूप हमें सर्वप्रथम डैश की पांडुलिपि में देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है? शेख सादी द्वारा रचित, माधोदास द्वारा चित्रित रागमाला, विल्हड़ द्वारा रचित चौरपंचाशिका, केशवदास द्वारा रचित रसिक प्रिया।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप भी अपने आंसर टिक करते चलिए, लास्ट में देखिएगा कितने आंसर आपके सही हो रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, विल्हड़ द्वारा रचित चौर पंचाशिका। ठीक है, और ये क्वेश्चन आपका kvs में पूछा गया है। तो इसी तरह से सभी क्वेश्चन जो हैं ये प्रीवियस ईयर हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर विल्हड़ द्वारा रचित चौर पंचाशिका यानी कि पुस्तक और लेखक का क्वेश्चन निश्चित रूप से पूछा जाता है। इसका वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट पुस्तक और लेखक दिए गए हैं, तो उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, महाराजा डैश 1745 से 1753 ईस्वी के शासनकाल में बीकानेरी लघु चित्रों से मुगलिया प्रभाव लुप्त होने लगा और मारवाड़ी शैली का प्रभाव हावी हो गया। ऑप्शन देखते हैं, अनूप सिंह, गज सिंह, राव राय सिंह, राजा केसरी सिंह। किसके समय में, किसके शासनकाल में पूछा गया है कि बीकानेरी लघु चित्रों से मुगलिया प्रभाव लुप्त होने लगा और मारवाड़ी शैली का प्रभाव हावी हो गया। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर कीजिए। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी है, गज सिंह। ठीक है, महाराजा गज सिंह के शासन काल में। क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सा विषय कोटा स्कूल ऑफ आर्ट में अधिकतर चित्रित किया गया है? राग रागिनी, संगीत दृश्य, बारहमासा, शिकार दृश्य। तो इसका आंसर आप सभी को पता ही होगा, अभी ऊपर बताया गया कि कोटा स्कूल ऑफ आर्ट में अधिकतर चित्र कैसे मिलते हैं, तो यहाँ पर शिकार के दृश्य मिलते हैं, इसलिए right answer option D. Next question, question number twelve देखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा स्कूल विशुद्ध भारतीय शैली कहलाता है? राजस्थानी, मुगल, मेवाड़, बूंदी। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर है option C, Mewar. Next question, question number thirteen, नीचे वर्णित किस राजस्थानी शैली स्कूल में अधिकांश बाघ और सिंह पाए जाते थे? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। Bundi, Kota, Jaipur, Bikaner. Question number thirteen का आंसर कीजिए। थर्टीन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, कोटा। यहाँ पर बाघ और सिंह की बात की गई है, तो शिकार के दृश्य किस शैली में है? कोटा शैली में पाए जाते हैं। तो right answer option C. Next question, question number fourteen, चित्रकारी का दक्षिण शैली स्कूल किसके समकालीन है? जैन चित्रकारी, मुगल चित्रकारी, राजस्थानी चित्रकारी, कंपनी चित्रकारी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर कीजिए। चित्रकारी का दक्षिण शैली स्कूल किसके समकालीन है, यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मुगल चित्रकारी। नेक्स्ट आगे चले, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, उस राजपूत शैली की पहचान करें जिसने अपने चित्रों में मुगलों की परंपराओं को अस्वीकृत कर दिया था। Mewar, Kangra, Basohli, Jaipur. Question number fifteen का राइट आंसर होता है option C, Basohli.
Next question, question number sorry यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर अभी हमने बताया ना, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट आंसर होगा option C Basohli. Next question number sixteen देखते हैं। राजस्थानी शैली की राजपूत चित्रकला का दूसरा नाम क्या है? राजस्थानी शैली की राजपूत चित्रकला का दूसरा नाम क्या है? दिल्ली कलम, किशनगढ़ कलम, मांडू कलम या फिर जयपुर कलम। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा मांडू कलम। Next question, question number seventeen, Chaur Panchashikha, जिसे कि चौर पंचाशिखा भी कहते हैं, श्रृंखला किसके आरंभिक चरण का प्रतिनिधित्व करती है? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। मुगल चित्रकला, पहाड़ी चित्रकला, दक्षिणी चित्रकला, राजस्थानी चित्रकला। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर जो होगा right answer option D Rajasthani चित्रकला। Next question, question number eighteen, प्रारंभिक राजस्थानी शैली स्कूल कौन सा है? किशनगढ़, कोटा, बूंदी, मेवाड़। यहाँ पे प्राचीनतम राजस्थानी शैली की बात की गई है, कौन सा है? किशनगढ़, कोटा, बूंदी, मेवाड़। कौन सा आंसर इसका कौन सा ऑप्शन राइट होगा? तो क्वेश्चन नंबर एटीन का राइट आंसर है D Mewar. Next question, Rajput चित्रकला में सर्वाधिक सर्वव्याप्त चरित्र कौन सा है? सुंदर महिलाएं, कृष्णा, योगिनियाँ, दुर्गा। राजपूत चित्रकला में जो सर्वाधिक सर्वव्याप्त चित्र है, यहाँ पे चरित्र है पूछा गया तो चित्र पूछा जाता है कि चित्र कौन सा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यहाँ पर कृष्ण का चरित्र जो है चित्र, यहाँ पे चरित्र नहीं होगा शायद चित्र होगा, कृष्ण का चित्र सर्वव्याप्त है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का right answer option B Krishna. Next question, question number twenty, किस शैली स्कूल की चित्रकलाओं की ढोला मारवाड़ी श्रृंखलाएं प्रसिद्ध हैं? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। जोधपुर शैली स्कूल, जयपुर शैली स्कूल, बीकानेरी शैली स्कूल या फिर गुलेर शैली स्कूल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जोधपुर शैली school. Next question, question number twenty one, चित्रकला की किस राजस्थानी शैली से शिकार विषय पर मुख्य रूप से चित्र बनाया जाना माना जाता है? जयपुर, किशनगढ़, कोटा, जोधपुर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कोटा, कोटा शैली, क्योंकि वो शिकार के लिए फेमस है। कोटा शैली में शिकार के चित्र बनाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से किस पुरातत्ववेत्ता की जन्मशती 2014 में मनाई गई? किस पुरातत्ववेत्ता की जन्मशती 2014 में मनाई गई? Sir John Marshall, sir Alexander Cunningham, sir Aurel Stein, sir Mortimer Wheeler. यहाँ पे राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी होगा, sir Alexander Cunningham. Right answer option B. Next question, question number 23, किस कला इतिहासकार ने भारतीय लघु चित्रण शैली में घराना शैली को पहचाना? B N Goswami, Manohar Kaul, M S Randhawa, E V Havell. कलाकारों का पूर्ण नाम, इसका भी एक वीडियो है, उसको आप वहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ पर हमने इनके पूरे नाम बताए हैं। जैसे कि एम एस रंधावा का पूरा नाम क्या है और B N Goswami, E V Havell, ठीक है। तो इनका पूरा नाम देखने के लिए आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 23 का जो राइट आंसर होगा option A, B N Goswami. Next question, question number 24, ये आपके लिए सुमेलित करने वाला क्वेश्चन होगा। सूची फर्स्ट है, सूची सेकंड है। एक तरफ निहाल चंद, मोलाराम, साहिबराम, निसारदीन है। एक तरफ इनकी शैली है, कौन किस शैली से बिलोंग करता है, जयपुर शैली, गढ़वाल शैली, किशनगढ़ शैली, मेवाड़ शैली। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर टिक करना होगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आप देखिए ए का तीसरा, यानी कि निहाल चंद जो है ये किशनगढ़ शैली के हैं। ऐसे भी आप अपना एक, जैसे कि आपको एक दो अगर याद है तो आप दो और भी सही कर सकते हैं। निहाल चंद जो है ये किशनगढ़ शैली से हैं और ऑप्शन बी में मोलाराम है, तो मोलाराम जो आपके हैं ये गढ़वाल शैली से हैं, ठीक है। और सी में साहिबराम, साहिबराम जयपुर शैली के हैं। निसारदीन, निहा, निसारदीन जो हैं ये मेवाड़ शैली के हैं। तो यहाँ पे आप अगर एक दो आपको याद भी है तो भी आप आंसर सही लगा सकते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। Next question, question number 25 देखते हैं। राजस्थानी शैली की कौन सी शैली में शिकार विषय पर आधिक्य में चित्रण हुआ है? तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसीलिए रिपीट होता रहता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कोटा शैली का ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई तरीके से आपसे घुमा फिरा के पूछेगा, आंसर वही होगा लेकिन क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है। तो राजस्थानी शैली की कौन सी शैली में शिकार विषय पर आधिक्य चित्रण हुआ है? इसका जो ऑप्शन है जयपुर शैली, कोटा शैली, किशनगढ़ शैली, कांगड़ा शैली। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कोटा शैली। कोटा शैली में ही शिकार विषय के चित्र अधिक बने हुए हैं।
Question number twenty six, sorry, चित्रकार निसारदीन किस शैली से संबंधित हैं? ऑप्शन है राजस्थानी शैली, पहाड़ी शैली, मुगल शैली, जैन शैली। यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, निसारदीन जो हैं ये राजस्थानी शैली से संबंधित हैं। Option A is the right answer. Next question, question number twenty seven, सचित्र ग्रंथ चौरपंचासिका किस शैली का है? चौरपंचासिका जो ग्रंथ है ये किस शैली का है? आरंभिक मेवाड़ शैली, परवर्ती मुगल शैली या फिर पहाड़ी शैली या दक्कन शैली। यहाँ पे राइट आंसर जो होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आरंभिक मेवाड़ शैली का ये सचित्र ग्रंथ है चौरपंचासिका। चौरपंचासिका जो है ये किसके द्वारा लिखा गया? विल्हड़ के द्वारा लिखा गया और इसमें विल्हड़ के द्वारा लिखा गया, इसमें चंपावती विल्हड़ नामक सुंदर चित्र भी इसका उदाहरण है और यह ग्रंथ जो है प्रतापगढ़ में चित्रित हुआ है। ठीक है, तो चौर पंचासिका का उद्गम जो है वो मेवाड़ से माना जाता है। ये मेवाड़ शैली, आरंभिक मेवाड़ शैली का ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृपाल सिंह शेखावत संबंधित हैं, किससे संबंधित है? वास्तुकला, काष्ठमूर्ति, ब्लू पॉटरी, फोटोग्राफी। 28 का आंसर, 28 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है, ब्लू पॉटरी। कृपाल सिंह शेखावत जो हैं ये ब्लू पॉटरी से संबंधित हैं और इनसे हम आपको जुड़ी कुछ लाइनें बता देते हैं जानकारी। कृपाल सिंह शेखावत का ब्लू पॉटरी, जिसे कि नीली पॉटरी नाम दिया जाता है, जाना जाता है, वर्तमान में कृपाल सिंह ब्लू पॉटरी चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं और जयपुर जो है नीली पॉटरी के लिए जाना जाता है। उन्नीसवीं शताब्दी में सवाई राम सिंह द्वितीय ने जयपुर में नीली पॉटरी से संबंधित शिल्पकला को जागृत करने का प्रयास किया। कृपाल सिंह शेखावत 1948 से उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी तक शांति निकेतन में कला शिक्षक रहे और शेखावत को वर्ष 1974 ईस्वी में पद्मश्री तथा 2002 ईस्वी में शिल्प गुरु सम्मान प्रदान किया गया। कृपाल सिंह शेखावत उन्नीस सौ सत्तानवे से निन्यानवे ईस्वी तक राजस्थान के ललित कला अकादमी के चेयरमैन पद पर इन्होंने कार्य किया और ये चित्रकला एवं रेखा कला की शिक्षा भूधर सिंह शेखावत से लखनऊ में प्राप्त किए। तो कृपाल सिंह शेखावत इम्पॉर्टेंट हैं, इनसे रिलेटेड आप जो भी मतलब वीडियो दिया जाएगा उसको भी देखिएगा, इनकी जानकारी भी हम चैनल पर देंगे। यानी अभी हमने जो भी कलाकारों का वीडियो बनाया है उसको आप ज़रूर देखिए, साथ ही कुछ कलाकार अभी जो रह गए हैं उनका भी वीडियो आपको दिया जाएगा। तो कृपाल सिंह शेखावत काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस इनके विषय में आप डिटेल में जानिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निहाल चंद किस शैली के चित्रकार थे? राजपूत, किशनगढ़, कांगड़ा शैली, मुगल शैली। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी होगा। निहाल चंद जो है ये किशनगढ़ के चित्र, किशनगढ़ शैली के चित्रकार रहे और इन्होंने एक फेमस कृति बनाई, बनी ठनी जो बनाया है वो निहाल चंद ने ही बनाया गया है। निहाल चंद द्वारा चित्रित है बनी ठनी। ये किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्र है बनी ठनी और इसको भारतीय मोनालिसा की संज्ञा भी दी जाती है। अठारहवीं शती का चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है बनी ठनी। ठीक है, तो किशनगढ़ शैली के और प्रमुख चित्रकार कौन है? निहाल चंद के साथ साथ भवानी दास और सूरत राम थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, बूंदी चित्रकला के बारे में सही कथन का चयन करें। ऑप्शन है बंगाली परिदृश्य के स्वरूप, राजस्थानी संस्कृति के रंग, अजंता की चित्रकला के समान प्राकृतिक परिदृश्य। क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये क्वेश्चन पीजीटी 2016 में पूछा गया है और इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी प्राकृतिक दृश्य। ठीक है, question number D sorry question number thirty का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी प्राकृतिक परिदृश्य इसका राइट आंसर है। प्राकृतिक परिदृश्य जो है ये बूंदी शैली की प्रमुख विशेषता है। बूंदी चित्रकला के बारे में यहाँ पर सही कथन पूछा गया है तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। ठीक है, और कदली वृक्ष तथा आम्र वृक्ष भी बूंदी शैली में इनका भी चित्रण मिलता है। और बूंदी शैली के चित्रकारों का जो प्रिय विषय रहा वो है रात्रि का दृश्य। बूंदी शैली के चित्रकारों का प्रिय विषय अगर पूछा जाए तो रात्रि का दृश्य, या फिर पूछा जा सकता है कि रात्रि का दृश्य किस शैली के चित्रकारों का विषय रहा, बूंदी शैली। बूंदी शैली के प्रमुख चित्रकार रहे हैं सुरजन, रामलाल, साधुराम, अहमद अली। तो ये है आज का लास्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी देख लिया आपने। आज हमने इस वीडियो में थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट कराए राजस्थानी चित्रकला के। इसी तरह से हम थर्टी थर्टी करके राजस्थानी चित्रकला के भी क्वेश्चंस को कंप्लीट करा देंगे और और जो कोई जो भी कलाकार रह गए हैं उनको भी उनका भी वीडियो आपको दिया जाएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सभी स्टूडेंट को लाभ मिल सके और वो भी अपनी प्रिपरेशन बेहतर ढंग से कर सकें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.